नमस्कार दोस्तों, मैं सौरभ और आप देख रहे हो SS Crick Fantasy. इस वीडियो के थ्रू मैं आपको इस मैच से रिलेटेड हर एक प्लेयर का recent form, head to head record, venue record, pitch report सब कुछ आपको यहाँ पर डिस्कस करने वाला हूँ और स्टैटिकली एंड लॉजिकली Prediction देने वाला हूँ, जिसकी मदद से आप ना सिर्फ स्मॉल लीग ग्रैंड लीग में भी एक अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हो। इसलिए वीडियो बिना स्किप किए पूरा देखिएगा और चैनल के साथ subscribe करके जुड़े रहिएगा। इसके अलावा स्मॉल लीग का टीम एंड कौन सा प्लेयर आज आपका ट्रम्प पिक हो सकता है, final pitch report, final playing 11, ये सब कुछ मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर इन्फॉर्म करता हूँ। इसलिए टेलीग्राम चैनल के साथ जुड़ना भी आपके लिए उतना ही इंपॉर्टेंट है। नीचे डिस्क्रिप्शन पर लिंक है, आप लिंक के थ्रू हमारे साथ टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हो। शुरुआत करते हैं इंडिया और बांग्लादेश के बीच में Asia Cup का सिक्स मैच Prediction जो खेला जाने वाला है फिफ्टीन सितंबर थ्री पी एम, कहाँ पर? आर प्रेमादासा स्टेडियम कोलंबो पर। आप देख लेते हैं पिच रिपोर्ट। एक्चुअली यहाँ पर बहुत सारे पिच यूज़ होता है। अगर अपने पिछला दो तीन मैच नोटिस करते हो तो आपको ज़रूर पता लग जाएगा पिच के बारे में। पिछला जो मैच खेला गया था इंडिया और श्रीलंका के बीच में, उस मैच में आपको बहुत ही लो स्कोरिंग मैच देखने को मिला था। आ, बहुत ही मतलब ब्लैक सॉइल का पिच यूज़ हुआ था, पिच में बहुत ज़्यादा दरारें आपको देखने को मिला था, जिसके चलते हुए शुरुआत से स्पिन आपको देखने को मिल गया था। उस मैच में टोटल 16 विकेट स्पिनर ने चटका था और पेसर के खाते में सिर्फ चार विकेट था। लेकिन सेकेंड मैच में ठीक उल्टा हुआ था, इंडिया और पाकिस्तान के बीच में जो मैच खेला गया था वो बहुत ही हाई स्कोरिंग मैच था। एक्चुअली हाई स्कोरिंग मैच नहीं था, इंडिया ने हाई स्कोरिंग बना लिया और पाकिस्तान ने पूरा कोलैप्स कर दिया था। उस मैच पे पेसर के खाते में आ, टोटल चार विकेट था, स्पिनर के खाते में टोटल छः विकेट था और हमेशा स्पिन को थोड़ा एडवांटेज मिलता है श्रीलंका पर। आज भी आपको स्पिन को एडवांटेज मिलते हुए थोड़ा देखने को मिल जाएगा। आप देख लेते हैं इंडिया के possible playing eleven with recent form, with head to head record, with venue record. India already qualify और Bangladesh already disqualify. So India बहुत सारे चेंज कर सकता है, देखते हैं क्या होता है। बहुत सारे जो मेन प्लेयर है उसको शायद रेस्ट मतलब रेस्ट दे सकता है। तो देखते हैं क्या होता है। रोहित शर्मा के साथ आपको फिलहाल शुभमन गिल को ओपनिंग करते हुए देखने को मिल जाएगा। रोहित का रिसेंट फॉर्म काफ़ी बढ़िया है, आप देख सकते हो लगातार तीन मैच में half century, leading run scorer है रोहित शर्मा इस सीरीज में। उसके बाद आपको शुभमन गिल को देखने को मिल जाएगा। रिसेंट फॉर्म शुभमन गिल का भी आप देख सकते हो काफ़ी बढ़िया है। और रोहित शर्मा का बांग्लादेश के खिलाफ रिकॉर्ड देख लीजिए, पंद्रह मैच में seven hundred thirty eight run, sixty one की एवरेज है। बांग्लादेश के खिलाफ रोहित का रिकॉर्ड काफ़ी बढ़िया रहता है। उसके बाद आपको विराट कोहली को देखने को मिल जाएगा। विराट कोहली का भी रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो काफ़ी बढ़िया फॉर्म है और पाकिस्तान के खिलाफ आउटस्टैंडिंग शतक मारा था। और हेड टू हेड में रिकॉर्ड देख लीजिए, पंद्रह मैच में सिक्सटी सेवन की एवरेज रहता है बांग्लादेश के खिलाफ। विराट का भी रिकॉर्ड काफ़ी बढ़िया रहता है। उसके बाद आपको के एल राहुल को देखने को मिल जाएगा। राहुल का भी रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो काफ़ी बढ़िया फॉर्म है। पाकिस्तान के खिलाफ आउटस्टैंडिंग शतक मारा था, पिछले मैच में भी थर्टी नाइन किया था, जहां पर बैटिंग करना बहुत ही टफ था, लेकिन वहां पर भी राहुल ने ठीक ठाक स्कोरिंग किया, थर्टी नाइन किया था।
और इस वेन्यू के ऊपर तीन मैच में सेवेंटी फोर की एवरेज है। इस टीम के खिलाफ चार मैच में फोर्टी थ्री की एवरेज है। बांग्लादेश के खिलाफ राहुल का भी रिसेंट मतलब रिकॉर्ड ठीक ठाक है। नंबर पाँच पर आपको ईशान किशन को देखने को मिल जाएगा। ईशान का रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है और पहला जो मैच खेला गया था पाकिस्तान के खिलाफ वहाँ पर एट्टी टू किया था। नंबर छः पर आपको हार्दिक पांड्या को देखने को मिल जाएगा। बैटिंग और बॉलिंग दोनों से आपको परफॉर्मेंस करके दे सकता है। उसके बाद आपको रविंद्र जडेजा को देखने को मिल जाएगा। इस पिच के ऊपर अच्छा कर सकते हैं और पिछले मैच में भी दो विकेट चटका दिया था। अक्षर पटेल का रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो ठीक ठाक है, एवरेज है। कुलदीप का रिसेंट फॉर्म काफ़ी बढ़िया है। मैं पहले मैच से ही आपको बोल के आ रहा हूँ, कुलदीप इस सीरीज़ में काफ़ी बढ़िया करने वाला है। फिलहाल कुलदीप का तब सिलेक्शन परसेंटेज ट्वेंटी या ट्वेंटी फाइव परसेंट था, लेकिन आज आप कुलदीप का मतलब सिलेक्शन परसेंटेज देख लीजिए कितना बढ़ गया है। लीडिंग विकेट टेकर है Asia Cup में अभी तक। कुलदीप ज़्यादा बहुत ही इंपॉर्टेंट पिक होने वाले हैं। अगर खेलते हैं तो जसप्रीत बुमराह को शायद इस मैच पे रेस्ट दिया जाएगा और सिराज को भी शायद इस मैच पे रेस्ट दिया जाएगा। अगर ये दोनों खेलते हैं तो आंख बांध करके आप इन दोनों को पिक कर सकते हो। और ओपनिंग बॉलर की बात करें तो अगर शामी खेलता है तो शामी को आपको शुरुआत में देखने को मिल जाएगा और अगर बुमराह खेलता है तो बुमराह और मोहम्मद सिराज को आपको शुरुआत में देखने को मिल जाएगा। डेथ में यही दोनों आ सकते हैं और अगर शामी खेलते हैं तो शामी को आपको डेथ में देखने को मिल जाएगा। शार्दुल भी आ सकते हैं, आज थोड़ा चेंज हो सकता है इंडिया टीम में। और शामी का ये रिसेंट फॉर्म है आप देख सकते हो, शामी का भी रिसेंट फॉर्म काफ़ी बढ़िया है। हेड टू हेड में चार मैच में नाइन विकेट चटका दिया। मोहम्मद शमी इंपॉर्टेंट हो सकता है। इसी तरीके से सूर्या अगर खेलते हैं तो सूर्या का भी अब रिसेंट फॉर्म देख सकते हो। आप देख लेते हैं बांग्लादेश के possible playing eleven with recent form with head to head record with venue record. Mohammad Naim के साथ आपको मेहदी हसन मिराज को ओपनिंग करते हुए देखने को मिल जाएगा। नाइम का रिसेंट फॉर्म काफ़ी बेकार चल रहा है और अभी तक बुरी तरीके से फ्लॉप हो गया। अब मेहदी हसन मिराज एक मैच में शतक मारा था और ऑलमोस्ट हर मैच में ये कुछ ना कुछ करता है। थोड़ा बॉलिंग में भी आपको कुछ कंट्रीब्यूशन दे सकता है, बैटिंग में भी बीस तीस रन का योगदान दे सकते हैं। कुल मिलाकर डिसेंट पिक होने वाला है मेहदी हसन मिराज। लिटन दास का रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो उतना कुछ खास नहीं है, लेकिन इंडिया के खिलाफ लिटन दास अच्छा खेलता है। इंडिया के खिलाफ नाइन मैच में three hundred five run thirty four की एवरेज है। नंबर चार पर आपको शकीब हसन को देखने को मिल जाएगा। साकिब का भी रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो ठीक ठाक है, उतना ज़्यादा अच्छा नहीं है। जिस तरीके का मतलब फॉर्म मतलब जिस तरीके से हम लोग साकिब को जानते थे, लेकिन उस तरीके का फॉर्म अभी तक Asia Cup में नहीं दिखा पाया। अब रिसेंट फॉर्म देख सकते हो लगातार तीन मैच में विकेट लिस्ट और बैटिंग में भी एक दो मैच को छोड़ के कुछ खास नहीं कर पाया। नंबर पाँच पर आपको तौहीद हृदय को देखने को मिल जाएगा। सिर्फ पिछले मैच में श्रीलंका के खिलाफ एट्टी टू मारा था, लेकिन एक मैच को छोड़ के इसका परफॉर्मेंस कुछ खास नहीं है। मेहदी हसन खेल सकते हैं किसके जगह, मुशफिकुर रहीम के जगह शायद इस मैच में मेहदी हसन को आपको देखने को मिल जाएगा, क्योंकि रहीम इस मैच में अवेलेबल नहीं होगा। उसके बाद आपको शामीम हुसैन को देखने को मिल जाएगा। शामीम का भी रिसेंट फॉर्म उतना कुछ खास नहीं है। नासुम अहमद खेल सकते हैं, नासुम अहमद का ये रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो, इसका भी रिसेंट फॉर्म एवरेज है। तस्किन का रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है, आप देख सकते हो ऑलमोस्ट हर मैच में अच्छा खासा विकेट चटका है। यहाँ पर तीन विकेट, एक विकेट, चार विकेट, एक, तीन, दो, मतलब तास्किन अहमद इंपॉर्टेंट होने वाला है। उसके बाद आपको शरीफुल इस्लाम को भी देखने को मिल जाएगा। शरीफुल का भी रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हो ठीक ठाक है ऑलमोस्ट। हसन महमूद पिछले मैच में तीन विकेट चटका दिया था। ओपनिंग बॉलर की बात करें तो तास्किन के साथ आपको शरीफुल को देखने को मिल जाएगा। डेथ में शरीफुल के साथ आपको हसन महमूद को देखने को मिल जाएगा। बेंच पर कुछ प्लेयर का नाम है, अगर रोहिम तो खेलने वाला नहीं है। मुस्ताफिजुर रहमान अगर खेलते हैं तो इंपॉर्टेंट हो सकता है क्योंकि हेड टू हेड में दस मैच में ट्वेंटी टू की एवरेज है, लेकिन रिसेंट फॉर्म उतना कुछ खास नहीं है मुस्ताफिजुर का। आप देख लेते हैं फैंटेसी टीम। इंडिया का टीम बांग्लादेश के कंपैरिजन में काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, इसलिए आप इंडिया के फेवर में टीम बना सकते हो। फिलहाल मैं इंडिया के फेवर में पूरा टीम बनाने वाला हूँ, वन साइडेड टीम बनाने वाला हूँ। विकेट कीपर सेक्शन से राहुल को आप सीधा सीधा पिक कर लीजिएगा। अगर आप चाहो तो लिटन दास को भी पिक कर सकते हो, ईशान किशन को आप कंडीशन वाइज पिक कर सकते हो ग्रैंड लीग में। और ग्रैंड लीग में आप लिटन दास को ज़रूर पिक करना क्योंकि इंडिया के खिलाफ अच्छा खेलते हैं लिटन दास। बैटिंग सेक्शन से रोहित शर्मा, विराट कोहली, शुभमन गिल मस्ट पिक होने वाले हैं। अगर आप चाहते हो हृदय के साथ भी जा सकते हो कि, लेकिन हृदय का रिसेंट फॉर्म उतना कुछ खास नहीं है। हालांकि पिछले मैच में 82 किया था श्रीलंका के खिलाफ, लेकिन यहाँ यहाँ पर इंडिया है, यहाँ पर कंडीशन भी अलग है। सो देखते हैं क्या होता है। ऑलराउंडर सेक्शन से जाडेजा, शकीब हसन मस्ट पिक होने वाले हैं और इस पिच के बाद जाडेजा काफ़ी खतरनाक हो सकता है। हार्दिक पांड्या को आप पिक कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर आप हर एक इंपॉर्टेंट प्लेयर को नहीं पिक कर सकते हो, किसी ना किसी प्लेयर को तो आपको ड्रॉप करना ही होगा। और शायद हार्दिक पांड्या को इस मैच पे शायद रेस्ट दिया जाएगा, देखते क्या होता है। मेहदी हसन मिराज इंपॉर्टेंट होने वाला है। अक्षर पटेल को अगर आप चाहो तो टीम में कंसीडर कर सकते हो। अगर पिच से थोड़ा स्पिन होता है तो अक्षर पटेल इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। बॉलिंग सेक्शन से शायद जसप्रीत बुमराह और मोहम्मद सिराज को ड्रॉप कर दिया जाएगा। अगर जसप्रीत बुमराह, मोहम्मद सिराज खेलते हैं तो ये दोनों मस्ट पिक होने वाला है, नहीं तो अगर सामी खेलते हैं तो सामी को आप पिक कर सकते हो। फिलहाल देखते हैं क्या होता है। फिलहाल मैं बुमराह और सिराज के साथ ही जा रहा हूँ। तस्किन अहमद इंपॉर्टेंट होने वाला है और कुलदीप यादव मस्ट पिक होने वाला है। तो आप देख लेते हैं captain vice captain. Captain vice captain की अगर बात करें, अगर इंडिया की टीम पहले बैटिंग करे उस कंडीशन में आप रोहित शर्मा को कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो, विराट को कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो और के एल राहुल को कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। और आप कुलदीप यादव को भी कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो क्योंकि सेकेंड इनिंग्स में और भी स्पिन होता है। अगर इंडिया की टीम पहले बॉलिंग करे उस कंडीशन में आप जसप्रीत बुमराह को कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो, सिराज को कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो और रोहित शर्मा को भी आप किसी भी कंडीशन में कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो और कुलदीप को भी आप किसी भी कंडीशन में कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। Rohit Sharma leading run scorer है और Kuldeep Yadav leading wicket taker है अभी तक Asia Cup में। वीडियो अच्छा लगा और इन्फॉर्मेटिव लगा तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।